studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
First country to successfully land its spacecraft on South Pole या south polar region of the moon. पहला कंट्री जिसने अपने पहले ही अटेम्प्ट में मार्स ऑर्बिटर मिशन को भी सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया और अभी रिसेंटली जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट भी बना। तो इंडिया काफ़ी तेज़ी से रैपिड डेवलपमेंट्स कर रहा है एंड बेसिकली पूरी दुनिया में एक यूनिक कंट्री अपनी टेक्नोलॉजी के मामले में ये जाना जा रहा है। तो रिसेंटली एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है जहां पर सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन में हम एक डिफेंस एक्सरसाइज कंडक्ट कर रहे थे नोन एज अस्त्र शक्ति 2023। आंध्र प्रदेश में ये एयरफोर्स स्टेशन है और यहाँ पर भारत वो पहला कंट्री बना है जिसने साइमल्टेनियसली चार एरियल टारगेट्स को टारगेट करते हुए ध्वस्त कर दिया using its Akash surface to air missile. और पहली बार ऐसा हुआ है कि लगभग 30 किलोमीटर की रेंज पे चार टारगेट्स को साइमल्टेनियसली टारगेट करके ध्वस्त कर दिया गया हो। इस पूरे मामले को जानेंगे, इसकी सिग्निफिकेंस को समझेंगे एंड we will understand कि बेसिकली इससे भारत को और क्या फायदा हो सकता है। लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले आप सभी को फटाफट बता दूं कि अगर आप यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो studyiq का सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम आपको सही डायरेक्शन में पूरे प्रीलिम्स की तैयारी करने में काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। आप यहाँ पर हमारा ये टाइम टेबल देख सकते हैं जहां पर क्लियरली you can see कि 18 तारीख से हमारा ये बैच स्टार्ट हो रहा है, 18 को ओरिएंटेशन है। नाइनटीन्थ दिसंबर से मॉडर्न इंडिया से हम ये बैच को स्टार्ट कर रहे हैं। मॉडर्न इंडिया को पूरी तरह से रिवाइज करेंगे and gradually we will be covering all the sections by ninth March 2024, जिसका मतलब ये है कि ढाई महीने से ज्यादा समय आपके पास सेल्फ स्टडी और सेल्फ रिवीजन के लिए होगा। हर क्लास के बाद टेस्ट होगा, उसकी डिस्कशन होगी, सोल्यूशन पीडीएफ मिलेगा और पूरा फोकस किया जाएगा आपकी पूरी की पूरी रिविजन पर और क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सही माइंडसेट की डेवलपमेंट पर, क्योंकि कोई भी नहीं पूछने वाला कि आप कितने घंटे पढ़ते थे या कितनी बुक्स पढ़ते थे। आपको जज किया जाता है आपके आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी पे और इस कोर्स का यही ऑब्जेक्टिव है कि आपकी आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी को एनहांस किया जाए। इसलिए डेली रिविजन और रिगरस मेंस प्रीलिम्स की एमसीक्यूज की सोल्यूशन, ये बेसिकली इसका एसेंशियल फीचर है। डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं and CSLIVE code use करके आप इसमें मैक्सिमम discount ले सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी अगर डाउट है तो टेलीग्राम पे आप मेरे साथ यहाँ पर जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मेरा हैंडल है जहाँ पे आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं एंड टेलीग्राम पर ही आप मुझे यहाँ पर मैसेज भेज सकते हैं at the rate H E double L double O C H A N D A N. Having said that, अब इस मामले को समझते हैं कि बेसिकली हमने किया क्या। दरअसल सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन में what we did, हमने चार अनमैंड एरियल व्हीकल्स, एयरफोर्स के चार अनमैंड एरियल व्हीकल्स थे, उनको एक डायरेक्शन से लॉन्च किया। ठीक है, उसके बाद ये स्प्लिट कर जाते हैं और इनका ऑब्जेक्टिव होता है कि एक स्पेसिफिक लोकेशन, एक स्पेसिफिक टारगेट के ऊपर अटैक करना। अब यहां पर हमारी Akash surface to air missiles मौजूद हैं, राइट। इस आकाश फायरिंग यूनिट में क्या है कि एक फायरिंग लेवल रडार है जो कि इस इनकमिंग थ्रेट को डिटेक्ट करेगा। There is a firing control centre जो कि इस थ्रेट को डिटेक्ट करके बेसिकली मिसाइल को लॉन्च करने में मदद करेगा। दो आकाश एयरफोर्स लॉन्चर्स थे जिनमें मिसाइल्स लहज हैं, राइट। पांच आर्म्ड मिसाइल थी और एक ही फायरिंग यूनिट से हम चार मिसाइल लॉन्च करते हैं और 30 किलोमीटर की दूरी पर ये चार टारगेट्स एक साथ ध्वस्त कर दिए जाते हैं। अपने आप में ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इंडिया की डिफेंस कैपेबिलिटी का एक शानदार प्रदर्शन है। अब आकाश के बारे में बता दूं दोस्तों, इसको डेवलप करना 1980s में स्टार्ट कर दिया गया था under our integrated guided missile defence programme, ठीक है। वहां पर हमने 1980s में ही इसको डेवलप करना स्टार्ट कर दिया था। अब एयरफोर्स के पास पिछले 10 सालों से ये मिसाइल मौजूद है और DRDO ने इसको इंडिजिनसली डेवलप किया है। ग्रेजुअली हर साल इसमें कुछ ना कुछ अपग्रेड्स भी किए जाते हैं कि बेसिकली इसकी 25 किलोमीटर की रेंज बताई जाती है जो कि धीरे धीरे एनहांस की जा रही है। और अभी रिसेंट इस एक्सरसाइज में हमें ये देखने को मिला है कि 30 किलोमीटर रेंज पर भी ये अपने टारगेट्स को इफेक्टिवली डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसी के साथ साथ आकाश को आ, इंडियन नेवी के लिए भी कंसिडर किया जा रहा है, बट कुछ शॉर्टकमिंग्स की वजह से वहां पर इंडियन नेवी के कुछ और प्लान्स भी हैं। और जो करंट फायरिंग जो अभी इस सूर्यलंका एयर एक्सरसाइज में बेसिकली आ, हम देखते हैं Astra Shakti air exercise at Suryalanka air force station, वहां पर जो हमारे पास akash Missile का वर्जन था यह भी रिसेंटली एयरफोर्स ने 2019 के सितंबर में इसका ऑर्डर प्लेस किया था और DRDO से प्रोक्योर की थी। काफी सारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स इसके निर्माण में भी एंगेज्ड हैं, ठीक है। ये कुछ क्विक फैक्ट्स हैं akash Missile के बारे में। 96% इसमें जो मटेरियल लगता है बेसिकली वो इंडिजिनस मटेरियल है। 5.6 मीटर इसकी हाइट है, 55 केजीज का ये बेसिकली वॉरहेड है, राइट। सो बहुत ज़्यादा हैवी वॉरहेड नहीं है, 5.6 metre long and 55 kgs, so quite effective, quite agile, right. और एक बहुत सही ऑप्शन है हमारी एयर डिफेंस को इंप्रूव करने के लिए, क्योंकि आज के मॉडर्न कॉम्बैट में अलग अलग डायरेक्शंस और अलग अलग थिएटर से वॉर आ सकती है, ठीक है। जो परपेट्रेटर्स हैं, चाहे वो टेररिस्ट की बात करें या अदरवाइज किसी और तरह के थ्रेट की बात करें, तो लैंड, एयर, वाटर, सी, ठीक है, यहाँ पर थ्रेट आ सकता है। तो akash Missile बेसिकली हमारे एयर स्पेस को डिफेंड करने में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हमारी आर्मी के पास भी बेसिकली टू आकाश रेजिमेंट्स हैं, ठीक है, सिक्स फायरिंग यूनिट्स हैं। बैटरीज का मतलब होता है ग्रुप ऑफ मिसाइल्स, राइट। तो सिक्स फायरिंग बैटरीज हैं akash Missile की, हर एक बैटरी में बेसिकली काफ़ी सारी मिसाइल्स हैं और कुल मिलाकर इसमें लगभग 14,180 करोड़ की लागत पूरी की पूरी लगी थी। इंडियन एयरफोर्स के पास there are eight Akash squadrons, right, and दो फ्लाइट्स, चार लॉन्चर्स, इसके साथ लगभग 6000 करोड़ की लागत में हमने एयरफोर्स को भी इस मिसाइल से लहस किया है। नेवी के ऊपर ऐसा है कि नेवी को लगता है कि वॉरशिप्स के लिए akash Missile थोड़ी सूटेबल नहीं है, तो DRDO इस पर भी डेवलपमेंट कर रही है जिससे कि हम akash Missile को इंडियन नेवी की वॉरशिप्स के हिसाब से एडजस्ट और मॉडिफाई कर सकें। But at the same time Indian Navy is also under talks with France, जहां पर उनकी सरफेस टू एयर मिसाइल्स यानी कि सैम्स को हम ले सकें, ठीक है। अब इसमें देखो ये जो एक्सरसाइज हुई इसमें बेसिकली इंडिया अचीव क्या करना चाहता है? तो देखो दोस्तों, हमें इस बात को समझना होगा कि डिफेंस की डेवलपमेंट में सिर्फ सिक्योरिटी इकलौता ऑब्जेक्टिव नहीं होता। हमारी ये जो एक्सरसाइज रही है अस्त्र शक्ति, यहाँ पर हमने अपनी इस कैपेबिलिटी को डेमोन्स्ट्रेट करके बाकी पूरी दुनिया के कंट्रीज में एक मैसेज दिया है that we have something that you might want. Akash missile की इस कैपेबिलिटी को देखते हुए बहुत से South East Asian countries, Middle Eastern countries और अफ्रीकन कंट्रीज ने अपना इंटरेस्ट जनरेट किया है to purchase Akash missile system from India. और ये सिस्टम यूएस का Patriot surface to air missile system से ज्यादा अफोर्डेबल है, क्योंकि that system it basically cost approximately 1.1 million dollars, right, जबकि इंडिया का ये akash missile सिस्टम ये लगभग 5 लाख डॉलर की लागत में मिल सकता है। अलॉन्ग विद this आप सभी जानते हैं कि रशिया ने टाइम टू टाइम इंडिया को डिफेंस के मामले में काफी ज्यादा सपोर्ट किया है। हमारे बहुत से डिफेंस इक्विपमेंट्स का बेसिकली जो बेस आता है, यानी कि हमारे पास कई गन्स हैं, उनमें जो बुलेट्स भी आती हैं वो रशिया सप्लाई करता है, राइट। तो एक तरीके से रशिया का इन्फ्लुएंस थोड़ा सा कहीं ना कहीं इंडिया पर आ जाता है। और यही कारण है कि यूक्रेन रशिया वॉर जब चल रही थी और पूरा वेस्ट चाहता था कि इंडिया रशिया को कंडेम करते हुए वेस्ट का साथ दे to put sanctions on Russia, हमारे ऊपर कहीं ना कहीं रशिया का एक तरीके से इन्फ्लुएंस था, right, and we knew that we are dependent on Russia to some extent. तो इसलिए अपनी सॉवरेनिटी का सम्मान करते हुए और अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए हमने वेस्ट के एजेंडा को इतना ज़्यादा पुश नहीं किया। सिमिलरली अगर कोई कंट्री इंडिया से ऐसे सिस्टम्स लेता है तो गुडविल डेवलप होती है, फ्रेंडली रिलेशंस बेसिकली डेवलप होते हैं और इंडिया का कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस भी अपने रीजन में बढ़ेगा। तो यहाँ पर जो मिसाइल सिस्टम्स और डिफेंस पावर है उसको जनरली हार्ड पावर के साथ एसोसिएट किया जाता है कि ये तो जंग में हमें काफी मदद करती है, लेकिन at the same time soft power में भी इसकी यूटिलिटी है, राइट। किसी कंट्री को अगर हम डिफेंस सप्लाईज में मदद करते हैं तो उसके ऊपर थोड़ा सा कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस हमारा बनता है और हम फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनने का सपना देखते हैं तो उसमें डिफेंस सेक्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। स्पेस के अंदर हमारी लगातार डेवलपमेंट्स होती रही हैं, right, and that is the reason कि बहुत से even developed countries like France and many other nations वो Indian space research organisation, right, और इंडिया के जो एंट्रिक्स बेसिकली एक कमर्शियल स्पेस आर्म है उसका इस्तेमाल करती है अपनी कुछ सैटेलाइट्स को लॉन्च करवाने में। हमारे से टैक्सी सर्विस लेती है for launch of space satellites, क्योंकि उनको पता है कि अगर उन्होंने सैटेलाइट कोई बनाई या लॉन्च व्हीकल कोई बनाया उसमें बहुत सारा पैसा लग जाएगा, जबकि इंडिया इसको काफी कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से बना सकता है, राइट। सो सेम चीज अब डिफेंस में भी हो रही है और डिफेंस एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए बेसिकली हम अपना थोड़ा शक्ति प्रदर्शन भी कर रहे हैं। ओवरऑल इकोनॉमी में, राइट, एंड जियोपॉलिटिक्स में ये चीज हमें काफी मदद कर सकती है। सो ये बेसिकली हमारा ये ऑब्जेक्टिव है, राइट। जंग छेड़ना ऑब्जेक्टिव नहीं है, बेसिकली हमने ये डेमोन्स्ट्रेशन जो की है इससे हम अपना इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं बढ़ा रहे हैं और हाँ थोड़ा सा डेटरेंस भी क्रिएट की है कि बाकी जो आसपास हॉस्टाइल रीजन्स या हॉस्टाइल कंट्रीज आपको पता है हमारे आसपास हैं, हम एक हॉस्टाइल नेबरहुड में रहते हैं, तो उनको भी ये मैसेज रहे that we have these capabilities, ठीक है। तो अभी काफी सारे कंट्रीज इसमें इंटरेस्ट जनरेट कर रहे हैं, उम्मीद की जा रही है कि इसके एक्सपोर्ट से भारत काफ़ी सारा आ, अपना basically balance of payment improve कर सकता है। जाने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल, akash missile सिस्टम में रडार को एक पर्टिकुलर नाम दिया गया है। There is a name given to the radar of Akash missile system. What is the name of the radar? इसको आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। जल्दी आएंगे अगली एक वीडियो के साथ जिसमें और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपके साथ शेयर किए जाएंगे। तब तक के लिए wish you all the best. See you soon in the next video. Thank you so much.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।